Madhya Pradesh के धार में एक जर्जर भवन की खुदाई के दौरान वहां काम करने वाले मजदूरों को एक ऐसा खजाना हाथ लगा जिससे उनकी किस्मत खुल गई। हालांकि इस खजाने का राज ज्यादा दिनों तक छिप नहीं सका और पुलिस को जब इस खजाने का राज पता चला तो खजाने को आपस में बांटने वाले मजदूरों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दरअसल धार के नालछा दरवाजा इलाके में एक जर्जर मकान की खुदाई के दौरान मजदूरों को सोने के आभूषणों और गिन्नियों से भरी दो मटकियां मिली। दो अलग अलग मटकियों में मजदूरों को सौ से ज्यादा गिन्नियां और सोने की चैन हाथ लगी। एक साथ इतना बड़ा खजाना देखकर मजदूरों के मन में लालच आ गया और उन्होंने बिना मकान मालिक को बताए पूरे खजाने को आपस में बांट लिया। कुछ दिनों तक मजदूर सोना बेचकर खुशी खुशी दिन गुजारते रहे। इसी खजाने से किसी ने अपना पूरा कर्जा चुकता कर दिया तो कोई नई बाइक लेकर आ गया। लेकिन इन्हीं बेतहाशा खर्चों ने उनकी पोल भी खोल दी। मजदूरों के पास अचानक इतने सारे पैसे आने की खबर पर शक होना लाजमी था। पुलिस को भी भनक लगी तो शक के आधार पर पुलिस ने मजदूरों के ठेकेदार को गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद पूछताछ में सारा मामला खुल गया। फिलहाल पुलिस ने आठ मजदूरों को गिरफ्तार किया है। मामले में धार के एक व्यापारी का नाम भी सामने आ रहा है, जिसे भी पुलिस हिरासत में ले सकती है। वहीं मजदूरों के पास से एक सौ तीन गिन्नियां बरामद की गई हैं। हालांकि पुलिस को और बरामदगी की उम्मीद है।